सबसे पहले वीयल की सब्सक्राइब पाइक्स किया रता है बइस पर फार्ट ऑन में पार्ट बन पार्ट वन नहीं देखा तो आपको यह सम्झ में नहीं आगा तो सबसे पहले पार्ट वन देखागे फिर फीड़ाओं आप अम्सर परने बिटर्ट पर नहयारा आपका एडिट करना तो डेटा प्रवेने एट रेफ गैज बैक पर स्लैस को लोगोंटिशन माफ एडिट तो पीएश पी इडिक इसके तुरू करना है मुझे आएडी के तो आएडी मेरी क्या होगी तो डोलर रिजल्ट मेरी आइडी लेके आएगा वोगी अप्वास लैस तो यहां पर मैं क्या करता हूँ एक बटन क्रियेट कर लेता हूँ एडिट टाइप कि सब्मीट बटन के लिए आपको सब्मीट देना होता है एंड मैं वैलिद देता हूं तक कि मेरी बटन पर वैलिद दिखे तो आप यह मैं एडित देता हूं और एडित हो गया इसके बाद कि ये डाबल कोटिशन मांग लट सिट लाच में करता हूं मैं एक गरता हूं एक को तो मैं को गरता हूं अब मैं टेबल रोगम पर क्लोज करते था हूं प्रोपर के एंड टेबल को एंप एक डिटा और तो इसको एक्जी कुई करता हूं तो मुझे आप एडिट का बटर मिल जाता है तो जैसे ही मैं एडिट पर क्लिक करता हूं तो मेरी यह आईडी वन है तीक है यह आईडी आपकी होगी आईडी जीरो जैसे के आप देख सकते हैं आप एडी वन है जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूं एडिट पर यह आईडिया आपकी है तो बुझे करना ID की तुह जैसे मैं ID क्लिक करता हूं तो यहां पर मुझे edit.php facebook बोल रहा है कि edit.php फे id2 तिक है तो महीं से मैं create करूँगा तो यहां पर email लिता तो यहां पर मैं देदेता हूँ थोड़ा चेंज के लिए यहां पर मैं देता हूँ update update and then proper होगा तो edit करने के लिए क्या करना पड़ेगा जैसे कि मैं यहां पर क्लिक करता हूँ edit तो यहां पर मुझे सो कराद है edit.php ठीक है question mark id2 तो यहां पर मुझे provide करना पड़ेगा आपका value तो यहां पर मुझे क्या करना पड़ेगा यहां पर मुझे edit.php की name से file create करने पड़ेगा तो control n as edit अपर चुकी है यहां पर क्या करना आपको एक फॉर्म लेना तो यह आपको सबसे पहले मैं आपको सिंपल बता जरता हूं तो यह आप कर सकते हैं तो सबसे पहले मैं आपको simple बदा देता हूँ तो insert.php में आपने एक form लिया था तो वो same form आपने आप भी ले सकते हैं तो चलिए वहाँ से copy कीजिए आप तो यह आपके लिए भी simple हो जाए और edit.php में जाए यह insert.php से include okay .php तो यहाँ पर अपने include करा लिया इसको remove गीज एक बार and मैं पर html ले ले लेता हूँ html and यहाँ पर body में ले लेता हूँ form तो यह मेरा proper हो गया उसके बाद मैं क्या करता हूँ यहाँ पर data लेके आता हूँ तो data लेके आना पड़ेगा तो भी तो यह जाके insert होगा तो data लेके आते है dollar result ठीक है function use करते है marscalike query उसके same variable आएगा जो कि मैंने configuration file में create किया था और यहाँ पर आपकी slack query perform होगी slack asterix from यहाँ पर आपको table का name देना पड़ेगा details ठीक है यहाँ पर आपको order देना पड़ेगा तो one semicolon that's it while ठीक है dollar result जो मेरा variable है मैं scale i fetch array यहाँ पर यूज कर सकता हूँ dollar result जो मैंने वापर variable बनाया था query के लिए आप पर pass करना होता है and that's it ठीक है उसके बाद मैं क्या करता हूँ next मैं आपर variable को store करना है तो यहाँ पर इप condition भी दे सकते हैं ठीक है तो इप भी ले सकते हैं आप एंड वाई भी रे सकते हैं मैं क्या करता हूँ basically यहाँ पर मैं dollar name लेता हूँ dollar name ठीक है एक variable ले लिया उसमें क्या रिस्टोर करना था हूँ dollar जो name की value आएगी उसमें store करा लोगा variable में आपको दिखायता हूँ तो यहाँ पर आपको देना है dollar result ओके नेम तो यह आपकी value आगे ठीक है save कीजिए और मैं इसको क्या करता हूँ इससे भाहर भी मैं इसको क्या कर सकता हूँ यहाँ पर echo करा सकता हूँ तो echo कराने का simple तरीका हो जाए देगा dollar यहाँ पर नेम दीजिए and semicolon and clause that's it और इसको में execute करके आपको दिखायता हूँ कि value आ रही है कि नहीं तो ठीक है यहाँ पर देख सकते ही रिक की मेरी value आ रही है ठीक है तो मुझे क्या करना है है स्टेक्स बोक्स में लेकर आने के simple तरीका होता है तो मैं इसको यहाँ से remove कर देता हूं and मैं is के लिए भी same date कर लोगा अजख के लिए simple same date कर लिए तो यहाँ पर मैं क्या करता हूं तो यहाँ करता हूँ और उसके बाद में is के लिए कर लेता हूं and is that's it e-mail तो इमेल हो गया उसके बाद मुझे इंपूट बॉक्स में आना है तो मुझे वहाँ पर वैल्यू चाहिए तो इंपूट बॉक्स में वैल्यू के लिए क्या प्यूज करना पड़ेगा वैल्यू तो वैल्यूज कर लिए यहां पर पीएच्पी उपन कीजिए ताक्कि मैं के लिए सिंपल हो जाता है कि मैंने वाँपे आपको बताया था व्रमेली करके कि एको कर सकते है तो यहां पर मैंने करके इंपूट बॉक्स में नेम को आखो कर रहा इसके तो इधी के तुछ ठीक है तो रिक्की आया चुका है ठीक है तो यह हो गया उसके बाद मुझे सेमी प्रोसेस फोलो करना है एज के लिए और इमेल के लिए तो मैं इसको कोपी कर लेता हूँ पेस्ट सेव टाइम पेस्ट ओके तो यहां पर मैं चेंजिस कर देता हूँ is and mail simple और इसके बाद मैं ठीक है तो रिकी आ गया एजी भी आगी एंड किएगी email id भी आगी gmail.com भी आ गया ठीक है तो यह हो गया अब मैं आपर चेंज कर देता हूँ बटन की जो मैंने इंसेट दीती वैल्यू आपर मैं चेंज कर देता हूँ तो यहां पर मुझे index.php भी जाना है तो मैं पर लिंक प्रोवाइड करा दूँगा तो यहां पर देता हूँ home हूँ सेव करते हैं हूँ है कि ओट हूँ हो लिए तह यहां पर ओए अब आगे आपको देखना है तो आप्ची के सामनी जुःडिक करोगो तो आपको दिटे़्टा मिल लेकि रिक्की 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 की एज होगी रिक्की की आपको email id मिल जाएगी तो यहां पर इप्डेट कर सकते हैं तो अभी मैंने update प्रोप home नहीं किया है तो और आपकी शोहन और एज है तो यहां पर एडिट करने पर शॉन की आने चाहिए ठीक है और जब भी मैं रिक्षी पर क्लिक करता हूं तब यह सेम ही दे रहा है तो अब मुझे उसके लिए क्या करना पड़ेगा तो उसके लिए मुझे थोड़ी चेजिस करने पड़ेगी सबसे पहले फर्स जो मेरी वैल्यू आ रही है यहां पर डिकी जो वैल्यू है उसके थुरू मुझे अडिट करना पड़ेगा तो एडिट करने के लिए चलिए बड़ेगा तो वाल्यू को मैं गय कर लेता हूँ दोलर आईडी स सिंपल ठिक है और यहां पर मैं प्रोवाइड कर डाई तो मुझे यहां पर आईडी के तुरू कराना है तो मुझे यहां पर आईडी गेत रू देना पड़ेगा दोलर पाउडी के रेलोड पीजगे ईडिट तो यहां पे अचुकर दो उप्टिय्य आठिक है अचुकर है तो जैसे मैं अपडेट्ट पर क्लिक करोंगा तो वह ऐल्यू मेरे अबडेट होने चाहिए है तो बेट्ट करने के ल difference कि हैं परफॉर्म करना पहले हैं मैं सबसे बहले आपको बता आतो long time update के लिआ क्लिए uh auto auto update के दूर करना है कि है इड़ी तुd जैसे ही आसे थो फिए डेटर आपड़ेट स्वाइध और यादी के यह तो पीणी दिर फिर आपडेट हो जाए कि इन्पूट टाइप में उसको हिडिन देता हूं इसकी ज़रत नहीं है मुझे शो कराने की और इसको नेम देता हूं एपडेट के और में पडेटक आपडेटा जा रहा है और उस समद गजले जैंक रहें कि वह थी आई डेटक how ह अग्योप हम अदेशक्य案 काल रही मुझे अभाजब करें है जो शैमे कॉल आने पर कोई दोब कोशेशन मांग दिने को जरूत नहीं है तो यहां से रिमोग और दीजे शेयर ठीक है तो यहांपर क्या हो रहा है कि वैलू जाहेगी जब मैं सब्मिट बटन पर क्लिक करूगा अपडेट पर क्लिक करूगा तो यह ऐडिया एकि ठीक है आईडी करिए मैं प्रफॉर्म करते हैं तो अपडेट करें आप यह प्रफॉर्म कर लेता हूं एके वल्ग को तो ये मेरे लिता हम इन से मेरव बीदानों तो कोमाड़ा टीक कोपी ठीक हैं ये आप अदीड बीटिन फेस्ट कर देने तो यहाँ पिस लेक की Transny का इन पेस्ट कर दिया दूप हाँ भुमैट है तो इनकी शहका पर कीशें थ्लियाrist तो आपको श्यम रखना है तुक है दोलर रीजर्ट आपने वैरेबल मना ठीक है अब याप एपको चेंजिस करनी है तो यह आपकी इनसर्ट किफी आपको रीमोव कर देना है इसको ठीक है तो यही प्रोपर आपकी चेंजिस हो गें आप यहां पर आप डेट की क्वरें चलान सेट कीज़ें यहां पर को सेट करना तो नेम कौन सा है जो आपका वैरियाबल लेकर आ रहा है तो कौन सा वैरियाबल वैल्यू लेकर आ रहा है न्यू डॉलर नेम तो डॉलर नेम यहां पर वैल्यू लेकर आ रहा है न्यू अपडेट होने के बाद ठीक है इस डॉलर एज लिके आएगा वैल्यू इमेल को स्टू डॉलर इमेल एक आएगा वैल्यू ओके एंड यह लोग गया ठीक है उतके बाइड आईड इकल्स टू डॉलर आईडी ठीक है तो यह आपके प्रॉपर हो गया मैंने अपके किया एक माल को स्टू जलाए ठीक है रिऴ क्वरीश अपडेट करता हँ प्रॉपlles यह यह धार ब करना है ब करता है यह यहetten मैं डा लिफन कर लेता हूं है डर लोकेशन देता हूं यदि मेरा अपडेट हो जाता है तो मुझे इंडाइक डोट पीच पीपि लेके जाए इंडाइक डोट पीच पी ठीक है अगर अबडेट नहीं होता है तो मुझे फैल देट पॉपर कि उसके बाद मैं इसको एक्जिक्ट्यूट करते हैं मुझे विख भिते हैं तो मुझे विख अब बडेटर मुझे अप्रक्राइब अटो है टो एड़र देर है तो और 46 तो रिशिक्स तो बिख़ें पेस यांपर नहीं होगा तो सबदान यह से ओग जिए वसके बाद मैं एक्जिक्ट करता हूं तो मेरा थीक है तो सोहन का मैं यहां पर डेटा बेट करूँगा सोहन लाल एज मैं अपडेट कर देता हूं 90 जो मेरी आइडी चेंज हो चीए कुछ भी अपडेट करता हूं तो अपडेट करने के बाद मेरा इंडेक्स बजाना चीए तो जैसे कि देख सकते हैं वहाँ पर आपडेट करता हूं तो यह एडर पर लेकर जाएगा क्योंकि मैंने वहाँ पर हैडर फंक्शन वाप यूज गया तो यहां पर डेटा अपडेट हो चुका है तो अपकड्वास पर इसने पर जाएगे वाँ पर जाकर आप देख सकते हैं तो मिलता हैं पार पॉर में तो